1948 अमान, जॉर्डन की राजधानी, इस्माइल अल खलीदी एक फिलिस्तीनी डिप्लोमेट जॉर्डन देश के राजा किंग अब्दुल्ला से मिलते हैं। राजा अब्दुल्ला यह चाहते थे कि ब्रिटिश रूल के खत्म हो जाने के बाद फिलिस्तीन जॉर्डन का एक हिस्सा बन जाए। दूसरी तरफ जो फिलिस्तीनी पॉलिटिकल क्लास थी वो चाहती थी कि फिलिस्तीन एक आजाद देश बने, जॉर्डन के राजा का गुलाम नहीं। पर उनको भी यह बात सता रही थी कि ब्रिटेन वहां एक नया देश Israel की स्थापना करना चाहता था, ऐसा Israel जो पूरे फिलिस्तीन पर कब्जा अल्टीमेटली कर लेता। थोड़ा घबराया हुआ डिप्लोमेट इस्माइल कहता है राजा अब्दुल्ला से कि फिलिस्तीन उनके ऑफर को अप्रिशिएट करता है मगर उसको मंजूर नहीं कर सकता है। राजा क्रोधित, राजा हैरान और खड़े होकर राजा महफिल को बर्खास्त कर देता है। ठीक उसी वक्त एक मैसेंजर कमरे में आता है और बोलता है कि बीबीसी ने अभी-अभी ब्रॉडकास्ट किया है कि यूएन जनरल असेंबली ने बिना फिलिस्तीनियों से पूछे फिलिस्तीन का विभाजन अर्थात पार्टीशन प्लान पारित कर दिया गया है। आधा फिलिस्तीन Israel के हाथ ऑलरेडी जा चुका है। राजा अब्दुल्ला इस्माइल से आंखें मिलाते हैं और कहते हैं, तुम फिलिस्तीनियों ने मेरा प्रस्ताव ठुकरा दिया, अब भुगतो। 18 नवंबर 2023 को जॉर्डन के फॉरेन मिनिस्टर एमन सफादी एक बयान देते हैं कि कोई भी अरब फौजी गाजा नहीं जाएगा, यानी जॉर्डन का कोई भी ट्रुप जॉर्डन किसी भी ट्रुप्स को नहीं भेजेगा फिलिस्तीन को बचाने के लिए, फिलिस्तीनियों के रखरखाव के लिए। हां, कहने के लिए कह दिया कि हम फिलिस्तीनियों को इस तरीके से बेदखल नहीं होने देंगे, पर वैसे में भी कौन सा फिलिस्तीनी आज के डेट में गाजा में बाकी है जो बेदखल नहीं हुआ है। जैसे जॉर्डन के राजा अब्दुल्ला ने 1948 में कह दिया था फिलिस्तीनियों से तुम भुगतो, कुछ उसी तरीके से जॉर्डन और बाकी अरब लीडर्स भी फिलिस्तीनियों के साथ उसी तरीके से ही पेश आ रहे हैं कि Israel कुछ भी कर ले, तुम भुगतो। Israel के पीछे मानो पूरा का पूरा वेस्ट ही लगा पड़ा हुआ है, असला, पैसा, सपोर्ट भर भर के आ रहा है। अरे गिराओ तुम बम, कोई टेंशन नहीं है। क्या है, पंद्रह सोलह हजार फिलिस्तीनी मारे हैं और मारो, कोई टेंशन नहीं है, हम तुम्हारे साथ हैं। उधर गाजा के साथ लगता है कोई भी नहीं है, बस दुआएं हैं, कुछ दवा भेजने की कोशिश चल रही है। एक नरसंहार को रोकने के लिए भी कुछ खास किया नहीं जा रहा है। हां, ceasefire ताकि कुछ हॉस्टेजेस एक्सचेंज हो पाए, वो कुछ दिनों के लिए था, वो भी खत्म हो चुका है। Israel ने फिर से वापस अंधाधुंध बमबारी शुरू कर दी है। Israel ने एक मैप जारी करके यह भी कह दिया है कि अब साउथ गाजा के इलाके भी खाली करना शुरू कर दो। वही साउथ गाजा जो पिछले महीने तक एक सेफ जोन था जहां हमास नहीं था। अब Deshbhakt पर हम पहले ही एपिसोड बना चुके हैं, आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं कि हमास तो बस एक बहाना है, असल में निशाना कुछ और है।
ऑक्सफैम के एक लीगल एक्सपर्ट ने कहा है कि 15 लाख लोगों को एक एयरपोर्ट जितनी जगह में रीलोकेट किया जा रहा है। इतने से एरिया में उन सब लोगों को कैदी बनाकर ही रखा जा रहा है। ऐसे में फॉरेन एड भी ढंग से नहीं पहुंच पा रहा है, बीमारी अब फैल रही है, मेडिकल फैसिलिटीज तो खत्म ही हो चुकी है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि हमास तो सिर्फ हॉस्पिटल के नीचे ही रहता है। कुछ अरब देशों ने जैसे कि बहरीन, कतर, यमन, लेबनान ने कुछ मदद करने की कोशिश की है, मगर सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, यूएई जैसे बड़े-बड़े और ताकतवर अरब देशों ने कोई खास सपोर्ट नहीं दिखाया है, कोई खास प्रेशर नहीं डाला है। आम जनता तो सपोर्ट पे है, सड़कों पर भी उतर रही है, लेकिन सरकारों ने सिर्फ बयानबाजी ही की है जो कि थियोरेटिकली सपोर्टिंग स्टेट्स हैं। उल्टा कई सारे देश तो उसी Israel को तेल भी बेच रहे हैं, जिससे तेल, वही तेल जो इजरायली फाइटर जेट्स में जाता है, जो बमबारी कर रहे हैं gaza strip पर। जनरल परसेप्शन तो यही है कि अरब देश और मुस्लिम देश हमेशा फिलिस्तीन के साथ खड़े रहे हैं, Israel की जान लेने के लिए भी तैयार रहते हैं, पर यहां तो कुछ आजकल मामला उल्टा ही दिख रहा है। यानी जेनोसाइड रोकने की बात नहीं हो रही है, बल्कि यह बात हो रही है कि जेनोसाइड खत्म हो जाएगा तो उसके बाद कैसे काम होगा, कैसे गवर्नेंस होगी। देखिए, Deshbhakt पर हम ये नहीं कह रहे हैं कि Arab Nations Israel से भिड़ जाए, उस पर हमला कर दे, हमास के एक्शंस को डिफेंड करे, कोई जरूरत नहीं है ये सब करने की। लेकिन सवाल हम बस इतना पूछ रहे हैं कि भाई इतनी भी क्या मजबूरी है कि इतने सारे देश एक साथ मिलकर जेनोसाइड रोक तक नहीं सकते हैं, एक साफ तरीके से अपना स्टैंड नहीं ले सकते हैं। क्योंकि दूसरे तरफ देखिए, पूरा जो वेस्ट है, यूएस देख लीजिए, यूके देख लीजिए, फ्रांस देख लीजिए, जर्मनी देख लीजिए, जो Israel के साथ खड़ा हुआ है, उसको फाइटर प्लेन्स दे रहा है, उसको बॉम्ब्स दे रहा है, मिलिट्री एड दे रहा है, मीडिया में प्रो Israel नैरेटिव खड़ा किया जा रहा है, और कोई फिलिस्तीन के लिए आवाज उठाने तक के लिए अब बाकी नहीं रहा है, उसको भी चुप करा दिया जा रहा है। और ये Arab world चुपचाप जेनोसाइड का नजारा क्यों देख रहा है? या तो ये बेबस है, या तो ये बेशरम है, या तो ये बीमार है। आइए जानते हैं असली रीजन क्या है। सबसे पहले तो यह समझना जरूरी है कि अरब देश है कौन, यह ग्रुपिंग क्या है। यह है मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका का नक्शा। इस रीजन में जिन तमाम देशों में अरबी बोली जाती है उनको अरब देश बुलाया जाता है, यानी Morocco, Algeria, Mali, Tunisia, Libya, Sudan, Egypt, Saudi Arabia, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait, Iraq, Jordan, फिलिस्तीन, लेबनान, सीरिया। देश इतने सारे हैं। हालांकि बोलचाल में काफी अलग-अलग डायलेक्ट्स यहां मौजूद है, लिखित जुबान एक ही है। इन देशों में ज्यादातर लोग इस्लाम धर्म को मानते हैं। हालांकि इंपॉर्टेंट टू नोट, यहां क्रिश्चियंस, ज्यूज, ड्रूज जैसे रिलीजियस माइनॉरिटीज भी मौजूद है।
मुसलमानों में ज्यादातर देशों में सुन्नी मेजॉरिटी है और कुछ में शिया मेजॉरिटी है। भाई कहने का मतलब यह है कि अरब्स के अंदर भी काफी डाइवर्सिटी है। कुल मिला के यहां की पॉपुलेशन करीबन 50 करोड़ है, जीडीपी इनकी मिलाकर 3.5 ट्रिलियन डॉलर्स है, तो ये कोई लाइट वेट नहीं है। दुनिया का टोटल ऑयल प्रोडक्शन यहां का 30% है, तो पूरे दुनिया का ऑयल टैप यहां से ऑफ हो सकता है या कम तो कर ही सकते हैं। अब इस सब के बावजूद भी वो क्यों ceasefire तक नहीं करवा पा रहे हैं, ये एक दिलचस्प सवाल है। पॉलिटिकली भी देखा जाए तो अरब देशों का एक अरब लीग भी है, जैसे कि साउथ एशिया में सार्क है, यूरोप का ईयू है। तो इसका मतलब है कि एक पॉलिटिकल क्लाउड भी है और एक इकोनॉमिक क्लाउड भी है। इसके बावजूद भी एक खुल्लम खुल्ला जेनोसाइड चल रहा है, उसे क्यों नहीं रोका जा पा रहा है? देखिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड इशू है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बहुत आसान इशू है। ये हमारा आठवां एपिसोड है ये समझाने की जो मैं कोशिश कर रहा हूं। अगर और भी आपको बैकग्राउंड चाहिए तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि पहले के Deshbhakt के एपिसोड्स देखिए, या तो एक काम करिए, थोड़ी सी और रीडिंग करिए। हम आपको रियली इंकरेज करेंगे कि इस इशू के बारे में पढ़ना और भी जरूरी है। अगर आपको पढ़ने का टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऑडियो बुक के माध्यम से भी बहुत कुछ आप जान सकते हो कि इस पूरे मिडिल ईस्ट रीजन में और जो Israel और पैलेस्टाइन के बीच में ये जो युद्ध, ये जो हमासान चले आ रहा है, इसका बैकग्राउंड क्या है। आप Israel versus Palestine the cursed war पढ़ सकते हो ऑन Kukufm. कुछ नहीं करना है आपको, Kukufm पर जाना है, ये ऑडियो बुक डाउनलोड करना है और फिर वॉक करते हुए, जिम करते हुए या अपना घर का काम करते हुए आप ये ऑडियो बुक सुन सकते हो और बहुत ज्यादा आपको डिटेल में और भी हिस्ट्री भी मिल जाएगी। कोविड होने के बाद जब डॉक्टर्स ने मुझे एडवाइस किया कि भैया रेगुलरली वॉक किया करो, तो फिर मैं ये ऑडियो बुक सुनता हूं वॉक करते समय। Not only geopolitics, not only biography, knowledge based books मिल सकती हैं आपको। uh, मैं खुद as a matter of fact काफी स्ट्रेस मैनेजमेंट, पर्सनल फाइनेंस और बिजनेस मैनेजमेंट की किताबें uh, सुन, पढ़ने की नहीं, सुनने की कोशिश करता हूं ऑन Kukufm. Kukufm पे आपको दस हजार से ज्यादा ऑडियो टाइटल्स मिल जाएंगे और अगर आप Kukufm डाउनलोड करते हो और नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड करते हो, then you get 50% off on Kukufm's first month of subscription. इसका मतलब है बेसिकली 99 रुपीस की जगह सिर्फ 49 रुपीस और 10,000 ऑडियो टाइटल्स आपके लिए अनलॉक हो जाती है। नीचे डाउनलोड कोड दिया है DB50, लिंक पर क्लिक करिए, कोड यूज करिए और अपना नॉलेज लेवल थोड़ा बढ़ाइए। चलिए अब आते हैं कोर क्वेश्चन पर कि भाई पब्लिक ओपिनियन सबसे पहले क्या है ये देख लेते हैं। 1950s तक मोरक्को से लेकर इराक तक यूरोप का कॉलोनियल इन्फ्लुएंस था, एक कब्जा था, कहीं फ्रांस तो कहीं यूके। जिस तरीके से हिंदुस्तान के बच्चे ब्रिटिश राज की क्रूरता के बारे में पढ़ते हैं कि किस तरीके से लगान और 3 गुना लगान लिया जाता था, उसी तरीके से अरब में भी बच्चे यही सुनते आए हैं कि उन पर कितनी बर्बरता की गई थी बाय these colonial powers. तो अरब लोगों को उनके साथ एक हमदर्दी है कि भाई तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ था, मेरे हिस्ट्री में भी ऐसा हुआ था और सब एक टाइम पर वेस्ट के गुलाम बने हुए थे और इसी वेस्ट ने हमारे रिसोर्सेस चोरी किए थे और हम पर लगान लगाया था। और ये जो यूरोपियन कॉलोनाइजेशन है ना, ये एक दिन अचानक से खत्म नहीं हो गया, कहीं ना कहीं आज भी ये चल रहा है, बस उसका एक रूप और रंग बदल गया है। यही तीसरा रीजन है, पूरे रीजन में आज भी भर भर कर वेस्टर्न डोमिनेशन है। इस नियो कॉलोनियलिज्म का सिलसिला चले आ रहा है। फिलिस्तीन का मुद्दा अपने में ही इंपॉर्टेंट तो है ही, पर यह अरब लोगों के लिए एक वेस्टर्न डोमिनेशन के खिलाफ एक स्ट्रगल मान लीजिए। फिलिस्तीन उसका एक सिंबल है, एक प्रतीक है। आज जो फिलिस्तीन में हो रहा है दूसरे देशों में हो चुका है और बहुत लोग डरते हैं कि कहीं कल फिर से ना हो। पर इतने wide spread pro Palestine public support के बावजूद भी ऐसा क्यों है कि अरब देशों के जो लीडर्स हैं वो चुप्पी साधे हुए हैं और उल्टा कुछ महीनों पहले तक तो Israel से हाथ मिलाने की भी बात कर रहे थे। ये इसलिए है कि जब अरब देशों ने वेस्टर्न डोमिनेशन के खिलाफ एकजुट होने की कोशिश की, आवाज उठाने की कोशिश की, कोई ठोस कदम लेने की कोशिश की, तो वेस्ट ने डिवाइड एंड रूल, मिलिट्री दबाव डालना शुरू कर दिया। इजिप्ट के पहले प्रेसिडेंट नासिर एक पैन अरब नेशनलिस्ट थे, यानी कि वो मानते थे कि सारे अरब देश एक साथ उन्हें आना चाहिए, एक देश बनना चाहिए और इस देश में नेशनलिज्म की बुनियाद सुन्नी आइडेंटिटी नहीं या मुस्लिम आइडेंटिटी नहीं, बल्कि एक पैन अरब आइडेंटिटी होनी चाहिए और ये अरब देश वेस्ट का गुलाम नहीं रहेगी, खुद की स्टेट पॉलिसी बनाएगी और वेस्ट के अगेंस्ट वो एकजुट होकर सामने आएंगे। वेस्ट ने सबसे पहला डिवाइड एंड रूल करना यही शुरू किया। नेशनलिस्ट सरकारों के खिलाफ कंजर्वेटिव राजाओं को सपोर्ट करना शुरू किया, जैसे कि सऊदी अरेबिया, जॉर्डन के रॉयल फैमिलीज। दूसरी तरफ मिलिट्री दबाव बनाना शुरू किया, पैतड़े लगाने शुरू किए, जैसा 1956 में यूके और फ्रांस और Israel ने साथ में मिलकर सुएज कैनाल के कंट्रोल के लिए इजिप्ट के ऊपर इन्वेजन कर दिया और 1967 में Israel ने वेस्ट की मदद के साथ फिर से पड़ोसी अरब देशों पर भी इन्वेजन किया। 1967 के हमले के बाद अरब देशों ने भी Israel के प्रति no peace, no recognition, no negotiation का फॉर्मूला अपनाया। सऊदी अरेबिया के किंग फैजल ने भी Israel और अमेरिका को तेल बेचने से मना कर दिया था। इससे अमेरिका में बहुत सीरियस एनर्जी क्राइसिस भी हो गई थी उस समय। मगर अंत में वेस्टर्न मिलिट्री और बिजनेस इन्फ्लुएंस से सऊदी अरेबिया के राजा को छोड़ो, इजिप्ट जैसे अरब नेशनलिस्ट सरकार भी नहीं बच पाई। यह होता है वेस्ट का दबाव। 1979 में इजिप्ट Israel के बीच में एक पीस टॉक होता है और तब से आज तक इजिप्ट की फॉरेन पॉलिसी कहा जाता है यूएस के हिसाब से ही चलती है। लीबिया में भी कुछ ऐसा ही किया गया। वेस्ट की नहीं सुनेंगे, कोई बात नहीं, हम आपके ऊपर अच्छे तरीके से बमबारी कर देंगे, आप ही को खत्म कर देंगे।
ये सारी जियोपॉलिटिकल इतिहास इसलिए मैं समझा रहा हूँ क्योंकि अभी जो अरब देशों की चुप्पी है वो इसी वेस्टर्न डोमिनेशन की एक प्रक्रिया का ही एक पार्ट है। लिबिया और इराक अगर खुद ही तबाह होकर बैठे हुए हैं तो वो निंदा के सिवाय कुछ और कर भी नहीं सकते हैं। Saudi Arabia, Jordan, UAE, Oman जैसे देश में उन राजाओं की मनमानी चलती है जो वेस्ट के साथ मिले हुए हैं, और इजिप्ट जैसा देश एक खतरनाक डेट ट्रैप में फंसा हुआ है। 160 बिलियन डॉलर्स का कर्जा उसे चुकाना है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जैसे वेस्टर्न फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस को। अब ऐसे में इजिप्ट भी क्या और करे और क्या और बोले। यही कहानी मोरक्को, अल्जीरिया, टूनीशिया की भी है। सूडान में खुद ही एक जेनोसाइड चल रहा है और माली में फ्रांस का कॉलोनियल कब्जा और इन्फ्लुएंस खत्म ही नहीं हो रहा है। यानी एक हद तक सारे देश बेबस हैं। पर अब तो ट्रेड इंटरेस्ट के लिए भी अरब देश बेशर्मी पर भी उतर आए हैं। 2022 में इब्राहिम अकॉर्ड्स में यूएस ने नॉर्मलाइजेशन टॉक्स मीडिएशन के लिए बहरीन, मोरक्को, सूडान, यूएई और Israel के बीच में शुरुआत कराई। यानी सऊदी अरेबिया जैसे देश जो डिप्लोमेटिकली Israel को रिकॉग्नाइज नहीं करते थे, अब ऑफिशियल स्टेटमेंट्स में निंदा करते थे, वो अब ऑफिशियल तौर से डिप्लोमेटिक टाइज धीरे-धीरे एस्टैब्लिश करने लगे। ट्रेड तो वैसे में ही बहुत टाइम से चल रहा था, मगर 2020 में कोशिश की गई कि ये जो ऑप्टिक्स है ना, कि ये जो दिखावा है अरब लीडर्स को, वो फिलिस्तीनियों का अपार्थाइड और ऑनगोइंग एथनिक क्लेंजिंग बर्दाश्त नहीं हो रहा है, उसे भी बाय बाय कर देते हैं। ये जो पॉस्चरिंग है उसे भी खत्म कर देते हैं और नॉर्मलाइज कर देते हैं और और, और Israel को एक्सेप्ट कर लेते हैं इनटू the Arab world. अब बात हो रही है 2023 से 2024 में सऊदी अरेबिया के साथ भी रिलेशंस नॉर्मलाइज बस हो ही गए थे, मगर अब जो गाजा में हो रहा है उसके बाद लगता है कि इसमें थोड़ा सा स्पीड ब्रेकर लग गया है। पर इससे भी कुछ खास ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। यूएई ने कुछ दिनों पहले ही कह दिया है कि हम Israel पर कोई इकोनॉमिक सैंक्शंस नहीं लगाएँगे क्योंकि हम पॉलिटिक्स और हम ट्रेड को मिक्स नहीं करते हैं। यानी पैसों का मामला है बाबू भैया, सिंपल है। और अगर, अगर जनता प्रोटेस्ट करे तो पुलिस भेज दो, वहाँ मामला खत्म कर दो। और अब तो यह भी सुनने को मिल रहा है कि वेस्टर्न लीडर्स इजिप्ट को डील देने की कोशिश कर रहे हैं कि हम तुम्हें इतने हजार रेफ्यूजीज तुम रख लो, हैं, और उसके बदले में हम तुम्हें फलाना निमका पैसा देंगे या तो हम तुम्हारा कर्जा माफ कर देंगे। यानी सुपारी दी जा रही है कि भैया एथनिक क्लेंजिंग में, गाजा को साफ करने में, लोग फिलिस्तीनियों को बेदखल करने में हमारी मदद करो, हम तुम्हें पैसे देंगे। टेंथ नवंबर को सऊदी अरेबिया के राजधानी रियाद में ओआईसी यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन की मीटिंग होती है। इसमें सारे अरब देश तो हैं ही, उसके साथ-साथ मुस्लिम मेजॉरिटी देश भी हैं। बैठक के बाद स्टेटमेंट जारी की जाती है कि Israel बहुत बदमाश है और किसी को भी उसे वेपन्स बेचना नहीं चाहिए।
मगर मजे की बात देखिए कि जो यही वो देश हैं जो Israel को तेल भी बेच रहे हैं, इनमें से कई सारे हैं जिसमें Israel के बॉम्बर प्लेन्स में यही तेल जाता है, लेकिन तेल बेचने के बारे में कोई बात नहीं हुई है। तुर्की के अर्दोआन ने भी बोला कि Israel को बमबारी रोकनी चाहिए, इजिप्ट ने भी बोला कि बमबारी रुकनी चाहिए, पर अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर क्या करेंगे? इस पर कंप्लीट चुप्पी, इस पर सन्नाटा, यानी कुछ नहीं करेंगे। पब्लिक प्रेशर में आकर जॉर्डन, इजिप्ट, मोरक्को ने Israel के एम्बेसीज तो बंद करा दी, मगर बस उतना ही किया, पॉस्चरिंग। जिस दिन जॉर्डन के सरकार ने यह फैसला लिया कि भाई एम्बेसी बंद कर देंगे, उस दिन प्रोटेस्टर जॉर्डन की राजधानी अमान में Israel के एम्बेसी के बाहर नारे लगा रहे थे, इट्स नॉट इनफ, इतना काफी नहीं है। सिर्फ Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Bahrain और यूएई, इन पाँच देश में अगर आप देखें तो दुनिया का 20% ऑयल प्रोडक्शन होता है। अगर ये चाहें तो एक चुटकी में पूरी दुनिया में ऑयल मार्केट्स को क्रैश करवा सकते हैं, इमरजेंसी ला सकते हैं, Israel पर ऑयल एम्बार्गो लगा सकते हैं। जहाँ तक एड की बात है, गाजा मेडिटेरेनियन कोस्ट पर है, मगर अरब देश अगर चाहें तो वहाँ शिप्स भेज सकते हैं डायरेक्टली फॉर एड। वैसे इंटरेस्टिंग फैक्ट यह है कि इन्हीं पाँच देशों में 27 यूएस मिलिट्री बेसेस भी हैं। भाई जहाँ ऑयल वहाँ यूएस मिलिट्री। अगर ये देश के लीडर सच में फिलिस्तीनियों के साथ खड़ा होना चाहते तो वो पहले तो यूएस के मिलिट्री बेसेस को खाली करवा देते, पर शायद ऐसा कुछ करेंगे तो हालत उनकी लीबिया जैसी ही हो जाएगी। उल्टा जॉर्डन ने तो पिछले महीने 25 लोगों को अरेस्ट किया, उनका जुर्म तो सुनिए, वो प्रो पैलेस्टाइन धरना लगाने के प्लानिंग कर रहे थे। और सऊदी अरेबिया में तो उन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है जो मक्का मदीना में फिलिस्तीन के लिए दुआ कर रहे थे। दुआ। एक ब्रिटिश मुस्लिम एक्टर जो हज के लिए सऊदी अरेबिया गया था उसको डिटेन कर लिया गया था क्योंकि उनकी तस्बीह या माला, प्रेयर बीड्स, फिलिस्तीन के नेशनल फ्लैग के रंगों में था और उन्होंने केफिया यानी एक फिलिस्तीनी स्कार्फ जो कि एक सिंबल बन गया है, एक प्रतीक बन गया है, वो पहना हुआ था। यही इजिप्ट, यूएई, ओमान में हो रहा है, पूरे अरब देशों में यह हो रहा है कि आप प्रोटेस्ट तक नहीं कर सकते हो, आवाज तक नहीं उठा सकते हो। अगर यह बेशर्मी नहीं है तो अब क्या है आप ही खुद समझिए। हां, कुछ अरब लीडर्स कोशिश जरूर कर रहे हैं कि फिलिस्तीन को बचाया जाए। बहरीन छोटा देश है, मगर कम से कम उन्होंने Israel के साथ सारे इकोनॉमिक टाइज अभी कट कर लिए हैं, यानी कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। कतर शुरुआत से ही फिलिस्तीन के साथ है। अल जजीरा जो Qatar based state sponsored media है, उन्होंने बहुत अहम किरदार निभाया है कि गाजा में जो हो रहा है, जो अत्याचार हो रहा है, वो पूरी दुनिया देखे।
अभी हाल ही में सात दिन का ceasefire हुआ था, उसमें भी कतर ने मीडिएटर का रोल प्ले किया था। लेबनान के हिजबुल्लाह ने मिलिट्री सपोर्ट दिया है, यमन ने Israel ओन्ड कार्गो शिप्स को कैप्चर किया है, ईरान ने हिजबुल्लाह को सपोर्ट किया है, मगर खुद भी वो ज्यादा कुछ कर नहीं सकता है क्योंकि यूएस ने इतने सैंक्शंस उसके ऊपर ऑलरेडी लगा के रखे हैं। तुर्की में अर्दोआन उछल उछल के Israel को गालियां जरूर दे रहे हैं, मगर खुद नेटो के मेंबर हैं, ईयू ज्वाइन करने की अर्जी भी डाली हुई है, तो उनका चिल्लाना बस दिखावा ही है, वो एक्चुअली कोई एक्शन नहीं लेंगे। अगर कोई पैलेस्टीनियन कॉज के साथ, उनकी पीड़ा के साथ कोई खड़ा हुआ है तो वो फिलिस्तीनी लोग हैं या एक कॉमन सिटीजन है जिसे कम से कम ह्यूमैनिटी का एहसास है। पर जिस तरीके से पिछले दो महीनों में अरब जनता सड़कों पर निकली है, आई मीन आई हुई है, हो सकता है उससे कुछ दबाव हो। ऑप्टिमिस्टिक हो रहे हैं हम, मुझे मालूम है, लेकिन हो सकता है इस दबाव के चलते शायद कुछ लीडर्स जो पावर में हैं वो फिर वेस्टर्न डेमोक्रेसीज पर थोड़ा सा उनको भी आईना दिखाए, उनको भी बोले कि कम से कम, कम से कम एक ceasefire करा दो। ये होने की आशा मैं भी जानता हूं कम है, क्योंकि अरब देश के जो नेता हैं वो अभी अमेरिका अपने जेब में लेकर घूम रहा है और उनकी इकोनॉमीज अभी डिपेंडेंट है वेस्टर्न नेशन पर, तो इसीलिए बिजनेस इंटरेस्ट को फिलिस्तीनियों की जिंदगी से ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। तो अभी तो फिलहाल वो जेनोसाइड की तस्वीरें बस ट्विटर पर फॉरवर्ड हो रही हैं, उससे ज्यादा कुछ हो नहीं रहा है। लेकिन ये बात आपको समझना बहुत जरूरी है कि अगर इंडिया कुछ ऐसा करे तो देखिए किस तरीके से हमारे ऊपर इंटरनेशनल प्रेशर आएगा। लेकिन अगर Israel कुछ कर रहा है, सेल्फ डिफेंस के नाम पर कर रहा है, हमास को खत्म करने के नाम पर कर रहा है, लेकिन देखिए उसे कितना बड़ा फ्री पास मिला हुआ है। और दूसरी तरफ यूनिटी ना होने के वजह से और इकोनॉमिक प्रेशर होने के वजह से पूरा का पूरा अरब एंड मुस्लिम वर्ल्ड एक ceasefire तक नहीं करा पा रहा है। Thanks to Kukufm for making this episode possible. मुझे मालूम है थोड़ा सा डीप डाइव है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बट समझना जरूरी है कि ये जियोपॉलिटिक्स इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों है, खासकर कि the most complicated issue of Israel and Palestine. अगर इनके हिस्ट्री के बारे में पढ़ना है तो कुकू एफएम पर आपको ऑडियो बुक्स मिल जाएंगे, बायोग्राफीज पढ़ना है, सेल्फ हेल्प पढ़ना है, इंप्रूवमेंट पढ़ना है, पर्सनल फाइनेंस के बारे में पढ़ना है, दस हजार से ज्यादा टाइटल्स आपको कुकू एफएम पर मिल जाएंगी। डाउनलोड लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, DB50 कोड इस्तेमाल करिए, '1st Month पर 50% डिस्काउंट भी पाइए। Here's to more reading and more learning.